आज का एपिसोड यूश्वल से बहुत अलग होने वाल है क्योंकि आज का एपिसोड का नाम मैंने सोचा है सस्ता स्टोरी टाइम इंस्पायरड बाइ ट्रिगर इंसान एपिसोड वन हाँ सो हाँ आज का स्टोरी टाइम का टाइटल है कि मैं इतना टाइम तक कहा था वीडियो की अपलोड नहीं कर रहा था तो कैसे स्टार्ट करूं मैं एक्चुली डिस्कॉर्ड पर बैठे मेरे फ्रेंड्स के साथ खेल रहा था बैडवर्स खेल रहा था कैश्वली अज़नक मेरे को हावसाती एक ब्लांस्ट की और मेरा पीसी बंद नोट डेट मेरा पीसी खुद बंद हो गया बाद में मैंने पीसी कैबिनेट से निकाला और देखा कि जो फावर सप्लाय का वायर होता है वो वायर जल चुका है मैं बोला अरे यार और मैंस पैर वायर पड कर देखे तो जो पावर सप्लाय यूनिट है वह जल गया था में भी पता नहीं मेरे को सईसा पता नहीं है मैंने से शेल्प निकाल के देखा था बट वह जला हुआ लग तो नहीं रहा था तो हमने पीसी दिया सर्वीसिंग में और सर्वीस में देने के बाद हमको पूनोन पावर सप्लाय जल गया है हमको टाइम लकागा थोड़ा Grabapp power supply मंगा कि हमको लगाना पाड़ेगा तो हमने दे दिया PC और वो बन्त? ने लिटरली PC तीन या चार दिन अपने पास रखा मेर को यह पता नहीं चल रहा है पावर सप्ल‐य है तो मेरे को लाके दिया हुता मैं मुझसे पुछे भी ना पूरा PC फॉर्मेट वार दिया उसके अंदर मेरी सारी ग्लेप्स और उसको छोड़के बाद मेरे स्कूल का थोड़ा बहुत प्रोजेक्ट का सामान अगर है बहुत कुछ इंपॉर्टेंट चीज है थी ना मेरा लोगो ना मेरा इंट्रो और ना कुछ भी मतलब समझो मेरा आडिटिंग सॉफ्ट्वेर है नरिकोर्डिंग शॉफ्ट्वेर है ना फोटो शॉब है तो मेरे को वह सब वापस डालने में उन टाइम लग गया और मेरे स्कूल का भी काम करना था क्योटकि एक्चुली यह ऐसा था मेरे स्कूल का प्रोचेक्ट पहले बना के रखा था और उसका सम्मिशन जिस दिन PCI उसके तीन दिन बात था नोट देट तिन दिन बात और मैंने बहुत पहले से बना के रखा था मैं सोचा था यह काम खतम हो गया आप शान्ती और वह चीज मेरे को वापस से फ्रम स्क्रेच बनानी पड़ी और मेरे क्लिप्स सिरियसली मेरे कुछ आठ या दस ख्लिप्स थे वेडर एक्चुली नेक्स्ट वीडियो बेड़ वर्स के ओना वाली थी शर्वाइवल नहीं बेड़ वर्स के एपिसोड होना वाला था और सीरियसली भाई बहुत गया मस्ट था वह आसम था वह बैड़ फ्रेंड ने मिलके देलिटा था वो वो बंदे ने मुझसे पूछे बिना डिलिट कर दिया हां बट ये बात अच्छी थी के मैंने मेरे सर्वाइवल गाइड का जो वर्ल्ड था वो मैंने एक्चुली ड्राइव में रखा हुआ था सो मेरा वर्ल्ड मेरे पास वापस आ गया मतलब मैं सर्वाइवल सीदे से अभी आगे कंटिन्यू कर सकता हूँ वो बहुत अच्छी बात है मैं एक्चुली बहुत डर गया था कि वर्ल्ड नहीं अब मैं क्या करूंगा और मैं होप करता हूँ कि भाई अब वीडियो वापस सई से आईगी और नेक्स्ट वीडियो में पक्का मैं सच करहा हूँ पक्का दो या तीन दिन मैं अप्लोड कर दूंगा आधा जया सार वीडियो अर्रेडी रिकॉर्ड हो चुका है और नेक्स्ट सर्वाइवल सीरिस का एपिसोड आने वाले क्योंकि हम लोग बेड़ वर्स चैलेंज पहले ही कर चुके इसलिए वीडियो में फील नहीं आती इसलिए हमने वह आईडिया स्क्रेच कर दिया कि हम बेड़ वर्स चैलेंज कर वाले वीडियो डालेंग है तो आई होब कि आपको अच्छा लगेगा एक दम छोटा सा ग्लिम्स दे रहा हूं मैं आपको देख लो आप चलो बस इससरे आदा नहीं मैं स्पोईल नहीं कर रहा आपको अगर आपको आपको आगे जानना हो तो आप थर्ड एपिसोड देखना प्लीज आपको आपको अब पता चलिया होगा कि मैं क्यों इतना ताम से वोडियो नहीं डाल रहा था और नेक्स्ट वोडियो मैं पका दो-तिन दिन में डाल दोंगा तो प्लीज स्टेए टून तो इस चैनल और अगर अभी तक आप सब्सक्राइब करका नहीं लगा है तो प्लीज क सब्सक्राइब और बेल यकां भी दबा देना सो आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बाय बाय कई है यबधित वाएिगग ए्ट वाइग वैकला त श्री याफ इस अनब जली इंचे जिर भाई जरérenceा है और लंखधित जितत